बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि किस तरह से सुंदर साथ औरंगजेब को संदेश देने का प्रयास करता है। दस दस दिन तक किसी के घर में बीस बीस दिन तक, कहीं पे एक एक दो दो महीने तक भी जाया जाता है, पर कोई परिणाम नहीं निकलता है। और एक मौलवी को बुलाकर, एक मुल्ला को बुलाकर 22 प्रश्नों को मीराजी शेख जी के बयान के रूप में लिखा जाता है। और किस तरह से कयामत के उन प्रश्नों को चिट्ठी का अथवा नलवा का रूप देकर औरंगजेब के पांच दरबारियों के पास भेजने की तैयारी की जाती है। उन चिट्ठियों में क्या बात लिखी थी? कयामत के सात निशान, जिनमें से हमने कल सुना कि किस तरह से ईसारू अल्लाह का आगमन हो चुका है, कैसे इमाम मेहदी का आगमन हो गया है, असराफिल और जब्राइल का आगमन होना किसे कहा गया है, आजूज और माजूज का तात्पर्य क्या है, और पश्चिम में सूर्य उदय होने का क्या तात्पर्य है, मगरब से सूरज सूरज उगने का। आगे कह रहे हैं, दाभा हुई जाहिर। एक ऐसे जानवर की बात की जा रही है जिसको दाभतुल अर्ज कहा गया है। दाबतुल अर्ज कैसा होगा? तो कुरान में वर्णित है कि उसके सिर पर पहाड़ी बैल के सींग होंगे, हाथी के जैसे कान, सुअर की जैसी आंखें होंगी, मुर्गे की जैसी गर्दन, शेर की जैसी छाती और गीदड़ की जैसी पीठ होगी। इसका तात्पर्य क्या है? जिस व्यक्ति के अंदर धार्मिकता, आध्यात्मिकता और परब्रह्म के प्रति विश्वास नहीं है। वास्तव में यही उन मनुष्यों के अंदर की पशु वाली प्रवृत्ति है। जैसे कि हमारे धर्म ग्रंथों में कहा, येषाम न विद्या तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म ते मर्त्यलोके भुवि भार भूता मनुष्य रूपेण मृगाः चरन्ति। जिनके जिनके पास विद्या नहीं है, तप नहीं है, दान ज्ञान नहीं है, धर्म कर्म नहीं है, शील नहीं है, ऐसा व्यक्ति इस संसार में सींग और पूंछ से रहित पशु के समान है। यह हमारे धर्म ग्रंथ कहते हैं। इसी तरह से कते परंपरा में भी ये बताया गया है कि मनुष्य के अंदर किस तरह से पशु की प्रवृत्ति आ गई है। जैसे जब हम हमारे पौराणिक ग्रंथों को पढ़ते हैं तो उनमें कलयुग की बात बताई जाती है कि कलयुग में लोग ऐसे होंगे वैसे होंगे। वास्तव में यही मनुष्य की कलयुगी प्रवृत्ति है। मनुष्य तो वैसे ही है, सतयुग में भी मनुष्यों के अंग ऐसे ही होंगे, आज कलयुग में भी, कलयुग के लगभग पाँच हजार वर्ष से अधिक होने पर भी वैसे ही अंग हैं, हाथ पैर मुख इत्यादि, पर स्वभाव में परिवर्तन है। और कलयुग कोई समय विशेष नहीं है या दज्जाल कोई व्यक्ति विशेष नहीं है। दज्जाल, कलयुग इत्यादि न समय विशेष है न व्यक्ति विशेष है, ये तो अवस्था है। कैसी अवस्था? अब हम उन एक एक लक्षणों को समझते हैं, फिर पता चलेगा कि किस अवस्था की बात की जा रही है। हम सबसे ऊपर से शुरू करते हैं ताकि कोई भी अंग ना छूटे। आलंकारिक वर्णन ये किस तरह से किया गया है हमें पता चले। सबसे पहले कहा जा रहा है कि सिर पर पहाड़ी बैल के जैसे सींग होंगे। पहाड़ी बैल के सींग का तात्पर्य ये है, आपने कभी पहाड़ी खेत को देखा है? कभी पहाड़ों में गए होंगे, मान लीजिए उधर सिक्किम दार्जिलिंग की तरफ गए होंगे, या फिर इधर भी आप उत्तराखंड की तरफ जाएंगे, तो कोई भी पहाड़ी जगह पर आप चले जाइए, वहाँ सीढ़ी नुमा खेत होते हैं। तो जो व्यक्ति या जो यदि बैल जिस खेत पर खड़ा होता है उसके ऊपर वाले खेत में जो छोटे छोटे पेड़ पौधे होते हैं या जो दीवार होती है, तो पहाड़ी बैल के ना सींग में खुजली होती रहती है, वो छोटे छोटे झाड़ियों में सींग मारता रहता है।
ये जो सींग में खुजली है, ये किसकी प्रवृत्ति है? मनुष्य के अंदर एक अलग तरह की खुजली है। कैसी वाली? जो मनुष्य यदि धार्मिक प्रवृत्ति का नहीं होगा, मैंने पहले ही कहा कि धार्मिक आध्यात्मिक प्रवृत्ति से रहित मनुष्य जो होता है, यदि धन उसके पास अधिक आ जाए तो उस धन से वो दूसरे लोगों को पीड़ा पहुंचाने की कोशिश करेगा कि किस तरह से दूसरे को नीचा दिखाया जाए, छोटा दिखाया जाए। यदि बल आ जाता है शारीरिक, तब भी वह अपने से कमजोर लोगों से झगड़ने का बहाना ढूंढता रहता है। इसी तरह से ऐसे व्यक्ति के पास यदि थोड़ा बहुत ज्ञान भी हो जाता है, तब भी उस ज्ञान का उपयोग किस में करता है? दूसरे लोगों को बेवकूफ या मूर्ख साबित करने में। ये दुष्ट व्यक्ति की प्रवृत्ति है। जैसे पहाड़ी जो बैल है वो अपने से छोटे-छोटे झाड़ियों में सींग मारता रहता है, ऐसे ही इंसान भी अपने से छोटे व्यक्ति को, चाहे वो उम्र में छोटे हों, चाहे वो बल में कमज़ोर हों, चाहे धन में कमज़ोर हों, या फिर बुद्धि बल में कमज़ोर हों, ऐसे लोगों को सताने की प्रवृत्ति जिसमें होती है वो पहाड़ी बैल का सींग है। हमारे धर्म ग्रंथ क्या कहते हैं? विद्या विवादाय, धनम मदाय, शक्ति परेशाम परपीड़नाय, खलस्य साधु विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। दुष्ट व्यक्ति के पास यदि विद्या आ जाए तो वह विवाद करता है, धन आ जाए तो उसका अहंकार करता है, शक्ति आ जाए तो दूसरों को पीड़ा पहुंचाता है। और इसके विपरीत यदि साधु के पास विद्या हो तो वह उससे ज्ञान ग्रहण करता है, धन हो तो वह दान देता है, और शक्ति हो तो दूसरे की रक्षा करता है। और जिस मनुष्य में इससे विपरीत गुण है दुष्ट वाले, तो उसको कहा गया पहाड़ी बैल के जैसे सींग होंगे। है तो इंसान ही, पर पहाड़ी बैल के सींग। इसी तरह से हाथी के कान की बात की जाती है। हाथी के कान किसका प्रतीक है? आप में से बहुत सारे लोग हाथी के स्वभाव से परिचित होंगे या कुछ लोग नहीं भी होंगे। हाथी का एक स्वभाव होता है। आप मान लीजिए उसका कोई भी नाम आपने रखा है, पाला है आपने, तो आप उसकी कितनी भी अच्छाई कर लेंगे वो सामान्य रूप से चलता जाएगा, नहीं सुनेगा आपकी बात। पर यदि आपने बुराई कर ली तो हाथी आपसे दुश्मनी ठान लेगा। उसकी सुनने की क्षमता अच्छी होती है पर अच्छा नहीं सुनता है वो, बुराई सुनने की प्रवृत्ति उसमें होती है। बुराई को जल्दी ग्रहण कर लेता है और बहुत जल्दी वो नाराज हो जाता है, गुस्सा हो जाता है। इसी तरह से मनुष्य भी क्या करता है, मनुष्य की एक स्वाभाविक प्रवृत्ति आजकल बन गई है। मान लीजिए कि आप, आपकी किसी से दोस्ती है, दोस्ती में लोग बहुत कुछ कर जाते हैं। आपने कितनी ही बार किसी की मदद की होगी दोस्ती के नाम पर, कई बार तो दोस्त को किसी परिस्थिति से बचाने के लिए उसका इल्ज़ाम अपने ऊपर भी लिया होगा, माता-पिता से डांट भी खाई होगी, मार भी खाई होगी, पर ऐसे आपके द्वारा किए गए सौ अच्छे कामों को वो भुला देगा। और यदि आपसे एक गलती हो गई तो वह दोस्ती दुश्मनी में कब बदल जाएगी नहीं कहा जा सकता है। कलयुग में ये स्वाभाविक प्रवृत्ति, कलयुग के इस अंतिम चरण में ये स्वाभाविक प्रवृत्ति बन गई कि आप किसी का कितना भी भला करेंगे उसको तो वो नज़रअंदाज कर देंगे। जैसे ही आपने एक बुराई की या आपसे एक गलती हो गई, वो उस गलती को याद करेंगे और भलाई की गई बातों को याद नहीं रखेंगे। तो यह हाथी के कान की प्रवृत्ति है। और सुअर की जैसी आंख बताई गई है वो भी लगभग वैसा ही है। सुअर को आप एक तरफ छप्पन भोग रख दीजिए और एक तरफ कीचड़ हो तो सुअर कीचड़ की तरफ जाता है। तो ये प्रवृत्ति कैसी है? गंदगी देखने की, बुराई देखने की प्रवृत्ति। सामान्य रूप से इंसान की प्रवृत्ति बुराई देखने की होती है, नकारात्मकता देखने की होती है। एक बार एक मनोविज्ञान के प्रोफेसर थे, साइकोलॉजी के, क्लास में आए और मार्कर उठाकर पहाड़े लिखने लग गए। नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके पैंतीस, है ना। इस तरह से उन्होंने पूरा लिखा नौ दहाई नब्बे तक। किसी ने किसी से पूछा उन्होंने एक विद्यार्थी से कि ये क्या लिखा है मैंने। सब कहते हैं नौ चौके छत्तीस होता है, पैंतीस नहीं होता है। जितने भी विद्यार्थी थे सबको उन्होंने पूछा कि यहाँ क्या है बताओ। सब लोगों ने वो जो नौ चौके छत्तीस की जगह पर उन्होंने पैंतीस लिखा वो देखा। तो प्रोफेसर ने कहा कि देखो, मैंने दस पहाड़े लिखे नौ दहाई नब्बे तक, जिनमें से एक गलती की, आप सबने उस गलती को ही सबसे पहले देखा, जबकि जो नौ सही जवाब थे उसको आपने नहीं देखा। तो ये प्रवृत्ति मनुष्य की स्वाभाविक रूप से गलती ढूंढने की है। अच्छाई हम कम देखते हैं किसी की और बुराई ज्यादा देखते हैं। तो ये जो ज्यादा बुराई देखने की प्रवृत्ति है, इसको सुअर की आंख कहा गया है। हमने एक दिन देवचंद्र जी के प्रसंग में भी सुना था कि बुराई ढूंढने वाले व्यक्ति की हालत उस मक्खी के जैसी होती है जो पूरे शरीर में अच्छे स्थानों को छोड़कर वहीं बैठती है जहां पर घाव होता है या जहां से दुर्गंध आ रही होती है। ये मनुष्य की एक प्रवृत्ति है। इस बुराई देखने की प्रवृत्ति को कहा गया है सुअर की जैसी आंखें। इसी तरह मुर्गे की जैसी गर्दन बताई गई है। मुर्गे की गर्दन में क्या खासियत है पता है? वैसे तो कई खासियत है, जिनमें से यहां जिसका वर्णन किया जा रहा है वो ये है कि मुर्गा झुकता नहीं है। कब झुकता है? जब उसको कुछ खाना होता है, इसके अलावा वो झुकता ही नहीं है। इसी तरह से आज मनुष्य में एक स्वाभाविक अकड़ है, घमंड है। एक होता है स्वाभिमान और एक होता है अभिमान। स्वाभिमान और अभिमान में क्या फर्क है? मुझे कुछ आता है या मैं ये जानता हूं, ये कहना स्वाभिमान है। पर यह कहना कि केवल मैं ही जानता हूं, मैं ही ज्ञानी हूं, बाकी सब मूर्ख हैं, ऐसा समझना ये अभिमान है। मुर्गा कभी झुकता नहीं है। इसी तरह से मनुष्य की भी प्रवृत्ति ऐसी हो गई कि जब तक कोई स्वार्थ ना हो सामने वाले से, तब तक वो नहीं झुकेगा, और जहां बात स्वार्थ की आ जाए वहां इतना चापलूस बन जाएगा और क्या कहेगा अकेले में कि समय आने पर तो गधे को भी बाप बनाना पड़ता है। तो ये वाली जो प्रवृत्ति है, गधे को बाप बनाने वाली प्रवृत्ति, इसको कहा है मुर्गे की गर्दन, कि स्वार्थ हो तब तो झुक करके आए, और जहां स्वार्थ पूरा हो जाए फिर वहां पुनः वही घमंड जागृत हो जाए। ये मुर्गे की गर्दन जैसी प्रवृत्ति है। इसी तरह शेर की जैसी छाती बताई गई है। शेर की छाती का तात्पर्य क्या है? शेर में क्रूरता है।
और आज का मनुष्य, शेर तो कुछ भी नहीं है आज के मनुष्य की क्रूरता के सामने। क्यों? देखिए, शेर का तो आहार ही मांस है, है ना? उसकी प्रकृति ऐसी बन गई है कि वह मांस के अलावा कुछ दूसरा खा ही नहीं सकता। इसीलिए जब खाना होता है तभी वह शिकार करता है। लेकिन मनुष्य वह चाहे तो उसके पास खाने के लिए इतने सारे व्यंजन हैं, मांसाहार को छोड़ करके भी शाकाहार में जितने भी व्यंजनों की सूची है, यदि एक दिन में एक व्यंजन भी खाए तो मुझे लगता है कि लगातार कम से कम पाँच साल तक भी अलग-अलग व्यंजन खाए तब भी उसकी बारी नहीं आएगी, पहले वाले व्यंजन की बारी नहीं आएगी। इतने सारे खाद्य पदार्थ हैं, तो विकल्प ही विकल्प है। उसके बावजूद भी वह प्राणियों की हिंसा करता है, प्राणियों की हत्या करता है। और केवल खाने के लिए नहीं, शेर तो केवल खाने के लिए हत्या करता है ना, मनुष्य किस किस लिए हत्या करता है? आप जब भी समय मिले तो एक प्रोफेसर ए वी रामचंद्रन जी की लिखी हुई किताब है खाद्य परिशीलन, उसे पढ़ लीजिएगा। और एक हमारे डॉक्टर प्रवीण जी के द्वारा लिखी हुई एक किताब है जिसका नाम है विनाश का पर्याय मांसाहार। इन दो किताबों को पढ़कर देखिए, आपको पता चलेगा कि मनुष्य किस किस क्षेत्र में हिंसा करता है जो अनावश्यक है। जैसे एक तो खाने के लिए हो गया, दूसरा मनुष्य पहनने के लिए भी हिंसा करता है जिसकी एक प्रतिशत भी आवश्यकता नहीं है। मनुष्य को पहनने के लिए जिन वस्त्रों की आवश्यकता होती है उनकी पूर्ति कपास से हो जाती है, रुई के कपड़ों से, सूती के कपड़ों से या खादी कपड़ों से। लेकिन मनुष्य क्या करता है, अपने कपड़े पहनने के शौक के लिए कभी किसी की चमड़ी उधेड़वा रहा है, कभी किसी कीड़े को मार करके वहां से रेशम प्राप्त कर रहा है। इस तरह से पहनने के लिए भी वो हिंसा करता है, खाने के लिए तो है ही। मनुष्य सुगंधित सूंघने के लिए भी हिंसा करता है। कैसे? जो सुगंधित द्रव्य बनाए जाते हैं उनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो द्रव्य वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं, कुछ जैसे सुगंधित फूल हैं, गुलाब है, चमेली है, ऐसे बहुत से सुगंधित फूल हैं जिनसे हम सुगंध प्राप्त कर सकते हैं, जिनका हम इत्र बना सकते हैं, परफ्यूम बना सकते हैं। लेकिन कुछ परफ्यूम ऐसे होते हैं जिनका प्रयोग मनुष्य करता है और वो और महंगे बिकते हैं। जैसे कस्तूरी मृग की बात की जाती है, कस्तूरी हिरण में से कस्तूरी प्राप्त करने के लिए हिरण का शिकार किया जाता है, आवश्यकता नहीं है उसकी। इसी तरह से ऐसा कहा जाता है, मैंने एक जगह पर पढ़ा था कि अफ्रीका देश में कोई ऐसी बंदर की प्रजाति पाई जाती है जिसको जिंदा रहते हुए जब उसको कोड़े मार करके चमड़ी उधेड़ी जाती है तो जो चमड़ी छिल जाती है ना, उस छिले हुए जगह से पानी निकलता है। जैसे हमारा हाथ कभी छिल जाता है तो कैसा होता है, चिपचिपा पानी निकलता है ना। तो जब उस बंदर को जिंदा पीटा जाता है, उसके छिलने पर जो पानी निकलता है, और वो भी कब, जब वो जिंदा है और डरा हुआ है, तो उसके बॉडी में जो केमिकल रिएक्शन होता है उसकी वजह से वो जो द्रव्य है वो सुगंधित हो जाता है, सुगंधित द्रव्य का स्राव होता है और लोग उसको अपनी नासिका की, नासिका इंद्रिय की तृष्णा के लिए उसका प्रयोग करते हैं। तो मनुष्य क्या-क्या नहीं कर रहा है। हर इंद्रिय के विषय के लिए वह प्राणियों की हिंसा कर रहा है। और मैंने पहले ही कहा, शेर तो केवल तब शिकार करता है जब उसे भूख लगी होती है, उसके बिना उसका गुजारा नहीं हो पाता है। पर इंसान अपने मनोरंजन के लिए शिकार कर रहा होता है, अपना घर सजाने के लिए शिकार कर रहा होता है। आपने देखा होगा गैंडे की सींग, हाथी के दांत, ऐसे और भी बहुत सारे जो जानवर हैं, जानवर की चमड़ियाँ, लोग तथाकथित जो बड़े लोग कहे जाते हैं ना, ऐसे लोग अपने घर में इन सब जानवरों के विभिन्न अवशेष रखते हैं। तो सोचिए मनुष्य में कितनी क्रूरता है। और इसके अलावा आप देखें तो आज भ्रूण हत्या होता है, कोई भी प्राणी ऐसा नहीं करता है। मनुष्य के अलावा और कोई प्राणी नहीं है जो अपने ही बच्चे को किसी स्वार्थ के वशीभूत होकर के मरवा देता है या मरवा देती है। सोचिए, कई बार तो मैंने देखा स्त्रियां भी इसमें शामिल होती हैं। मैंने बहुत सारे न्यूज़पेपर में, टेलीविज़न में, सीरियल इत्यादि में देखा है कि बच्चों को, जो बच्चे गर्भ में पल रहे होते हैं, उन, उनको हटाने के लिए, समाप्त करने के लिए गर्भपात कराया जाता है। क्या उसमें जीव नहीं होता है? तो आज का मनुष्य कितना क्रूर हो चुका है, आप एक एक क्षेत्र में देख सकते हैं। और कई बार तो मैंने देखा है टीवी इत्यादि में और पढ़ा है कि चाइना जैसे देशों में वहाँ जो नवजात शिशु हैं उनका मांस धड़ल्ले से बिकता है। उसके लिए लोग पहले गर्भ धारण कर लेते हैं और ऐसे बच्चों को फिर बाद में बेच देते हैं। एबॉर्शन करा करके उसका मांस लाखों रुपयों में बेच दिया जाता है और लोग उसको चाव से खाते हैं। सोचिए, आप, आप तो कल्पना भी नहीं कर सकते। कम से कम परमात्मा का धन्यवाद है कि हम ऐसे जगह पर, ऐसे स्थान में पैदा हुए जहां हमें ये सब देखना नहीं पड़ता है। आप I S I S की कार्य प्रणाली को देख लीजिए, आप बोको हराम को देख लीजिए। बोको हराम आप जानते होंगे कि नहीं जानते होंगे, बहुत सारे लोगों ने नाम सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना होगा। इस्लामिक आतंकवादी संगठन है। ऐसे संगठन है कि जो जिस इस तरह से सजा देते हैं लोगों को, इस तरह से तड़पा तड़पा कर मारते हैं कि देखने वाला भी कमजोर हृदय का होगा तो वीडियो देख करके भी वो हार्ट अटैक से मर जाएगा। तो मनुष्य की जो प्रवृत्ति है वह वास्तव में देखा जाए तो शेर की कठोरता मनुष्य की कठोरता के सामने कुछ भी नहीं है। मुझे लगता है कि शेर का जब पेट भरा होगा तो आप सामने जाएंगे, वो नहीं मारेगा, वो दूसरी तरफ उठकर चल देगा। पर मनुष्य को वो ये नहीं देखता कि मुझे आवश्यकता है कि नहीं, उसको तो शौक पूरा करना है और शौक के लिए वो इस तरह से हिंसा करता है। तो इस कठोर प्रवृत्ति को शेर की जैसी छाती कहा गया है। इसके बाद कहा गया है कि उसकी जो पीठ होगी दाबतुल अर्ज की, वह गीदड़ की जैसी होगी। गीदड़ की पीठ क्यों कहा गया है? कहा जाता है कि गीदड़ की पीठ कमजोर होती है, उसमें यदि कस करके ऊपर से एक बार जोर से मुक्का भी मार दिया जाए तो पीठ टूट जाती है। ये जो कमजोर पीठ है वो उसकी कमजोरी है। अब यहाँ इंसान की कमजोर पीठ का तात्पर्य क्या है? पीठ जो है वो हम किसके लिए प्रयोग करते हैं? भार ढोने के लिए, ना। कोई भी वजनदार वस्तु होती है ना तो हम कंधे पर उठाते हैं या फिर पीठ पे पीछे उठाते हैं। तो यहाँ पीठ कमजोर होने का तात्पर्य ये है कि हम धर्म का भार ढोने में कमजोर हैं। कयामत के समय में इंसान धर्म से विमुख होगा, धर्म का भार वहन करने के लिए वह कमजोर माना जाएगा। कैसे? जैसे आज अधिकांश जितने माता-पिता हैं वे अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाना तो चाहते हैं, पर क्या पढ़ाना चाहते हैं? महंगे से महंगे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाया जाता है। वहाँ कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाने के लिए लाखों रुपए होते हैं, पर यदि हम कहें कि मान लीजिए आप अपने घर में वेद रख लीजिए, उपनिषद रख लीजिए, गीता रख लीजिए, वाणी की टीकाएं रख लीजिए, साहित्य रख लीजिए, तो हमारे पास पैसे नहीं होते। ठीक है। अब जो व्यक्ति केवल कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा है उसकी प्रवृत्ति कैसी हो जाती है? यदि केवल भौतिक पढ़ाई की है, धर्म के संस्कार नहीं है, तो उसकी प्रवृत्ति कैसे होती है? आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि आप किसी भी वृद्धाश्रम में चले जाइए, उस वृद्धाश्रम में जितने भी माता-पिता हैं, बुजुर्ग हैं, उनमें से अधिकांश लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। कोई डॉक्टर के माता-पिता हैं, कोई इंजीनियर के, कोई बड़े-बड़े आईएएस अधिकारी के माता-पिता होंगे। ऐसे आईएएस अधिकारी जो दूसरों को नैतिकता सिखाते होंगे। अभी कुछ दिन पहले, महीने भर के अंदर की बात है, हरियाणा का एक केस न्यूज़पेपर में आया था कि उसमें एक बुजुर्ग जो किसी वृद्धाश्रम में रहा करते थे, उन्होंने गुहार लगाई थी कि मेरा बेटा आईएएस अधिकारी है और हमें डांटता रहता है, फटकारता रहता है और धमकी देता रहता है, हमें बचा लीजिए। न्यूज़पेपर में आया था ये। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमने अपने बच्चों को केवल भौतिक पढ़ाई कराने में ही ध्यान दिया, आध्यात्मिक शिक्षा नहीं दी। हमने क्या सोचा कि धार्मिक शिक्षा दे देंगे तो हमारा बेटा साधु हो जाएगा, वैरागी हो जाएगा। ऐसा नहीं है। धार्मिक शिक्षा का तात्पर्य साधु होना नहीं है। हाँ, वैराग्य तो सब में होना ही चाहिए। वैराग्य होने का तात्पर्य ऐसा नहीं कि आप लंगोट धारण करके जंगल चले जाएं। वैराग्य होने का तात्पर्य यह है, जैसे अर्जुन को श्री कृष्ण जी ने सिखाया निष्काम कर्म करने की बात, वैसे ही जो व्यक्ति वैरागी होता है वह निष्काम भाव से अपने कर्म करता है, इस संसार को खेल समझते हुए अपने कार्य करता है। इसी तरह से एक दो और उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि आजकल तो जन्मदिन मनाने का प्रचलन है। पहले तो ऐसा सब कुछ होता नहीं था कि जन्मदिन मना रहे हैं। हाँ, बड़े-बड़े जो महापुरुष हैं उन महापुरुषों का जन्मदिन मनाया जाता था। आज जिसने अपने जीवन में कुछ भी नहीं किया है, जिसने जन्म लेने के अलावा और कोई काम भी नहीं किया है और जिसका जीवन धरती पर बोझ के समान है, ऐसे लोग भी जन्मदिन मना रहे होते हैं। मैं कुछ कड़वी बात कह रहा हूं, पर यह सच है। हम जन्मदिन मना रहे हैं, यदि जन्मदिन की शुभकामना दे रहे हैं, पर हमने जितना अपने जीवन में जितनी उम्र व्यतीत की, उन इत, उतनी उम्र में हमने ऐसा कौन सा शुभ कार्य कर दिया कि जन्मदिन शुभ हो गया?
ऐसा कुछ तो किया नहीं हमने, ऐसा कौन सा तीर मार दिया। लेकिन जन्मदिन मनाने के लिए हम हजारों रुपए खर्च कर देते हैं, केक से लेकर के जन्मदिन की पार्टी से लेकर के बहुत कुछ। और कुछ लोग जो अमीर होंगे वो तो और भी लाखों रुपए खर्च कर देते हैं। मैंने देखा कई बार सोशल नेटवर्किंग साइट पे फेसबुक, इंस्टाग्राम इत्यादि में पोस्ट आती है कि जैसे किसी व्यक्ति का नाम जो भी होगा, मान लीजिए कि छः अक्षर का नाम होगा, तो छः अलग-अलग केक मंगाए जाते हैं, अलग-अलग केक में अलग-अलग अल्फ़ाबेट्स लिखे जाते हैं, अक्षर, और फिर उस केक को क्या किया जाता है, मुंह पे लगाया जाता है, पूरे बॉडी पर लगाया जाता है, बर्बाद किया जाता है। तो इस तरह से बर्बाद करने के लिए लोगों के पास पैसे होते हैं, पर आप ऐसे लोगों के पास जाकर के कहें कि फलाने स्थान पर विद्यालय बनाना है, गरीबों के लिए हमें निःशुल्क शिक्षा के लिए कुछ करना है, हॉस्पिटल खोलना है, अनाथ लोगों के लिए कोई संस्था चलानी है हमें, गरीबों के लिए भोजन की व्यवस्था करनी है, और मान लीजिए कि कोई साहित्य के लिए, लिटरेचर के लिए हमें आर्थिक सेवा की आवश्यकता है, तो वहाँ ऐसे लोग पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं देंगे, पर हज़ारों रुपए का केक खरीद करके काट करके बर्बाद कर देंगे। शादियों में भी ऐसे ही किया जाता है। शादियों में क्या होता है, केवल दुनिया को दिखाने के लिए कि हमने हमारी बेटी की शादी, हमारे बेटे की शादी में इतने खर्च किए। आज मुझे लगता है कि यूपी में जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं वहाँ कोई भी शादी ऐसी नहीं होगी जिसमें कम से कम 25 लाख रुपए खर्च ना होते हो। मैं कम से कम की बात कर रहा हूँ। ना ना करते हुए भी, दहेज का मना करते हुए भी, आजकल तो चल, प्रचलन क्या चला है कि हम दहेज नहीं देंगे, हम दहेज नहीं लेंगे, पर आप अपनी बेटी के लिए गिफ्ट में जो देना हो सो दे देना। हमें क्या करना है, आपकी बेटी ही तो प्रयोग करेगी। इस तरह से उसी दहेज प्रथा को दूसरा गिफ्ट का नाम दिया जाता है। अब दूसरा, शादियों में सामान्य रूप में मनुष्य कितना खा सकता है बताइए? जितना खा सकता है उससे दो गुना ज्यादा तो बर्बाद किया जाता है। इतने सारे व्यंजन बनाए जाएंगे, उनमें से यदि व्यक्ति सभी व्यंजन में से एक एक कौर भी लेगा तब भी उसको ज़्यादा हो जाएगा, और फिर बर्बाद किया जाता है। तो पच्चीस तीस तीस लाख, कई कई शादी तो करोड़ों अरबों रुपए में भी होती है। आजकल तो एक और चलन चल पड़ा है डेस्टिनेशन मैरिज करके।
कि यहाँ इंडिया में नहीं करना है, किसी दूसरे जगह पर जा कर के करना है। उसके लिए जितने भी लोग होंगे उन सब की फ्लाइट में टिकट कराई जाएगी, वहाँ जाएंगे लोग, शादी करेंगे। इस तरह से लाखों करोड़ों रुपए बहाए जाते हैं। पर जहाँ बात आए धर्म के लिए, समाज के लिए, शिक्षा के लिए, तो वहाँ फिर हम कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए, व्यक्तिगत तृष्णा के लिए, या फिर जिसको हम झूठी इज्जत, झूठी शान या प्रेस्टीज कहते हैं, उसके लिए हम लाखों करोड़ों रुपए बहा देते हैं, पर धर्म के लिए हमारे पास त्याग करने के हेतु कुछ भी नहीं होता। इसको कहा गया है गीदड़ की जैसी पीठ, क्योंकि वह भार वहन नहीं कर सकता है। आज इंसान की प्रवृत्ति भी ऐसी हो गई कि वह धर्म का भार वहन करने से कोसों दूर है। तो ये दाबतुल अर्ज जानवर की निशानी है। हमने सुना कि पहाड़ी बैल के जैसे सींग का क्या तात्पर्य है, हाथी के जैसे कान का क्या तात्पर्य है, इसी तरह से मुर्गे की जैसी गर्दन, गीदड़ की जैसी पीठ, शेर की जैसी छाती, हाथी के जैसे कान, ये सारा हमने सुना, समझा कि ये मनुष्य के अंदर की ही एक प्रवृत्ति है। हो सकता है हम में भी ऐसी कई प्रवृत्ति हो, सब में सारी प्रवृत्ति तो नहीं होगी, पर कोई ना कोई प्रवृत्ति तो होगी। और इस प्रवृत्ति के विषय में श्री प्राणनाथ जी ने यह स्पष्ट किया कि दाबतुल अर्ज जानवर प्रकट हो चुका है। इसी तरह से क्या कहा है, दावा हुई जाहिर ये सब लिखे सबब। इस तरह से अब दाबतुल अर्ज जानवर की बात भी हो गई। अब एक और लक्षण बताया गया है काना दज्जाल का। दज्जाल जो कि काना है और किस पर सवार है? गधे पर। और वो गधा कितना ऊंचा है? कह रहे हैं इतना ऊंचा गधा है कि सात समुद्र का पानी भी उसके घुटने घुटने तक ही आता है। इसका क्या भाव है? देखिए, काना का अर्थ होता है जिसकी केवल एक आंख हो। यहां तो हम सब की दो दो आंखें हैं, है ना, पर ये केवल बाह्य आंखें हैं, ये आंखों के दो गोलक हैं। वैसे तो नेत्र इंद्रिय को एक ही माना जाएगा ना। यहाँ दो आंखों का तात्पर्य, एक तो बाहरी आंखें हैं और दूसरी है विवेक दृष्टि अथवा आत्मदृष्टि। काना दज्जाल कहने का तात्पर्य यह है कि दज्जाल का मतलब अज्ञानता, काना का तात्पर्य यह है कि जिसकी केवल बाहरी दृष्टि हो। यहां बाहरी दृष्टि का तात्पर्य यह है कि हम सभी के अंदर अभी ये प्रवृत्ति है कि हमें आत्मा की पहचान नहीं है, न स्वयं की न किसी दूसरे की। हम किसी को देखते भी हैं तो शरीर भाव से ही देखते हैं, हम व्यवहार भी करते हैं तो शरीर भाव से ही व्यवहार करते हैं।
और जो यहाँ श्री जी के संदेश को ठुकरा रहे हैं, वे भी कैसे ठुकरा रहे हैं, क्यों ठुकरा रहे हैं? केवल शरीर भाव से देख करके कि देखो ये तो हिंदू है, हिंदी भाषा में ये कलाम लिखी हुई है। तो केवल भाषा देख करके, वेशभूषा देख करके, शरीर को देख करके जो निर्णय ले या जो व्यवहार करे उसको कहा गया है काना दज्जाल। और गधा क्या है? कोई व्यक्ति बेवकूफ होता है, मूर्ख होता है, तो हम उसको क्या कहते हैं? गधा। गधे को मूर्खता का प्रतीक माना जाता है, अज्ञानता का प्रतीक माना जाता है। वैसे तो दूसरे जानवर पीएचडी होल्डर नहीं है, पर फिर भी दूसरे जानवरों के बीच में गधे को सबसे कम बुद्धि वाला, मंद बुद्धि वाला माना जाता है। अब ये इतना जो विशाल बताया है कि उसके घुटने घुटने तक सात समुद्र का पानी आता है, इसका तात्पर्य ये है कि ये उस अज्ञानता के विस्तार को दर्शाता है कि अज्ञानता का, मूर्खता का विस्तार कहाँ तक है? पूरे ब्रह्मांड में, पूरी धरती में है। कोई भी उस मूर्खता से, उस अज्ञानता से अछूता नहीं है। यहाँ तक कि हम सुंदर साथ कहलाते हैं, ब्रह्म सृष्टि कहलाते हैं, पर हमारे अंदर भी ये प्रवृत्ति है। हमारे अंदर भी तो शारीरिक दृष्टि ही है ना। हम किसी को सोचते हैं कि ये पुरुष है, इससे बात नहीं करनी है, या पुरुष होगा तो कहेगा ये स्त्री है, इससे बात नहीं करनी है, तो शरीर भाव हुआ। हम में से किसी के मन में है कि ये काला दिखता है तो ये दूसरे वर्ण का हो गया, हम गोरे हैं। कोई ये सोचता है कि हम उत्तर प्रदेश वाले हैं, कोई पंजाब वाले हैं, कोई गुजरात वाले, कोई नेपाल वाले, कोई आसाम वाले, अलग-अलग प्रांत को देख करके अपने आप को सोचता है। कोई स्वयं को अमीर सोचता है, कोई दूसरे को गरीब सोचता है, कोई दूसरे को अमीर और अपने आप को गरीब सोचता है। तो ये सब कौन सी दृष्टि है? शरीर की ही तो दृष्टि हुई ना। जिस दिन हमारी आत्मदृष्टि खुल जाएगी उस दिन हम कह पाएंगे कि हमारे अंदर वो काना दज्जाल की प्रवृत्ति नहीं है, अन्यथा हम सब में है। तो ये जो देह देखने की प्रवृत्ति है, शरीर और संसार को देखने की प्रवृत्ति है, उसको कहा गया है काना दज्जाल। और फिर एक और लक्षण बताया गया है कयामत के, जिसको कहा गया है कब्र से मुर्दे का उठना। कब्र से मुर्दा उठना क्या है? देखिए, जो मरा हुआ है वो दोबारा उठने वाले तो है नहीं। कोई व्यक्ति मर गया, उसको दफना दिया गया कब्रिस्तान में, कुछ समय के बाद लगभग लगभग पंद्रह दिन के अंदर अंदर तो मांस इत्यादि पूरे समाप्त हो जाते हैं। कुछ वर्षों में हड्डियां भी बिल्कुल मिट्टी में गल जाती है कुछ वर्षों के अंदर, और उसका अवशेष भी नहीं बचता है, कुछ नहीं बचता। तो ये जो मुर्दे हैं वो दोबारा जागने वाले नहीं हैं। यहाँ मुर्दों का कब्र से उठना इसे कहा गया है। जैसे मरे हुए को कुछ अता पता नहीं होता, कोई ज्ञान नहीं होता, इसी तरह से हमारा ये जो शरीर है, शरीर कब्र है और इसके अंदर जो चेतना है वो अभी मरी हुई है। चेतना मरी हुई कहने का क्या तात्पर्य है? आप इसको एक लौकिक उदाहरण से भी समझ सकते हैं और आध्यात्मिक उदाहरण से भी समझ सकते हैं। हमारी चेतना कैसे मरी हुई है? अभी मैंने लगभग दो महीने पहले एक दृश्य देखा, शायद आपने भी देखा हो। दिल्ली में एक मर्डर केस हुआ था, जहाँ तक मुझे नाम याद है, श्रद्धा नाम है उनका। एक लड़की है, मेरे ख्याल से वो सोलह अस्सी अठारह साल के आसपास की होगी, और उसको एक लड़का, कोई मुस्लिम लड़का है, वो उसको चाकू मार रहा है, और एक बार नहीं, कम से कम बीस पच्चीस बार मारा होगा। उसके पास से लोग गुजर रहे हैं देखते हुए, सबको पता है, पर देखते हुए भी कोई प्रतिक्रिया नहीं कर रहे हैं। तो ये मुर्दा हुआ कि नहीं हुआ चेतना? ठीक है, आप स्वयं अपनी बात देख लीजिए। आपने कितनी ही बार रास्ते से गुजरते हुए ऐसा इंसिडेंस देखा होगा, किसी किसी का एक्सीडेंट हुआ है, कोई गिरा हुआ है, आपने या तो पीछे मुड़ करके भी नहीं देखा होगा डर की वजह से, या फिर लोग क्या करते हैं, कोई नदी में डूब रहा है तो बचाने जाएंगे कि नहीं जाएंगे, पर सेल्फी लेने लग जाएंगे, वीडियो बनाने लग जाएंगे, बोलेंगे भाइयों देखो एक व्यक्ति पानी में डूब रहा है, ये कौन है बता दीजिए, पता कर दीजिए, भाई पहले बचा लो। एक्सीडेंट हुआ है वहां पर लाइव देना शुरू कर देते हैं। ये सब क्या है? तो ये एक तरह से मरी हुई चेतना है, चेतना का स्तर मर चुका है। तो ये लौकिक उदाहरण से। अब आध्यात्मिक हिसाब से देखा जाए तो हमें न स्वयं के स्वरूप की पहचान है, न स्वयं के स्वरूप की पहचान न होने की चिंता है। एक तो होता है पहचान नहीं है पर चिंता है कि पहचान करनी है, वो तो चलो ढूंढ लेगा, इच्छा है तो कहीं ना कहीं उपाय मिल जाएगा। कहते हैं ना, where there is will there is a way, जहां इच्छा है वहां उपाय है।
पर आभास ही नहीं इस चीज का कि हमें जागृत होना भी है। तो ये चेतना के मरे हुए अवस्था का प्रतीक है। अब यहाँ जो कब्र से मुर्दे का उठना है वो ये है कि शरीर रूपी कब्र है, इसके अंदर जो चेतना है वो, या जीव समझ लीजिए, वो जागृत अवस्था में नहीं है, वह स्वप्न में अथवा सोई हुई अवस्था में, निद्रा की अवस्था में है। जब इसे ज्ञान प्राप्त हो जाए, जब इसे ये समझ में आ जाए कि ये शरीर नहीं है, ये शरीर सब कुछ नहीं है, मेरा जो अस्तित्व है वह शरीर से अलग है। एक हमारे भारतवर्ष में मदालसा नाम की विदुषी हुई, तत्वदर्शी महारानी हुई। उनके छह पुत्र हुए बारी बारी से। पहला पुत्र पैदा हुआ, वो लोरी में क्या सुनाती हैं? शुद्धो असि बुद्धो असि निरंजनो असि संसार माया परिवर्जितो असि। बच्चे को सिखाती हैं कि बेटा तू ये शरीर नहीं है, तू शुद्ध है, बुद्ध है, चेतन है, इन अवयवों से, ये जो इंद्रियां हैं, इन इंद्रियों से परे है, और तुझे क्या करना है, संसार के माया को छोड़ना है। पहले बच्चे को भी ऐसा सुना सुना करके, समझा समझा करके उसके मन में ऐसा डाल दिया कि शरीर और संसार कुछ नहीं है। पहले बेटे को वैरागी बना दिया, दूसरा बेटा हुआ, दूसरे बेटे को भी वैरागी बना दिया, तीसरा बेटा हुआ, ऐसे छह बच्चों को उन्होंने वैरागी बनाया संसार का कल्याण करने के लिए। अब यहाँ पर मैं इसलिए दृष्टांत दे रहा हूँ कि जब हमें ये बात समझ में आ जाए कि हम तो शुद्ध बुद्ध चेतन निरंजन स्वरूप हैं, निरंजन का मतलब इन इंद्रियों से परे हैं। उसके बाद प्रश्न होता है कि अच्छा इंद्रियों से परे हैं तो फिर कहाँ पर है? तब हमारी अध्यात्म की दौड़ शुरू होती है। और जब हमें अपने आत्म स्वरूप की पहचान हो जाए, और जब हमें हमारे आत्मा के मूल घर की पहचान हो जाए, हमारी आत्मा के मालिक के विषय में पहचान हो जाए, उसके धाम स्वरूप और लीला की पहचान हो जाए, तो इतनी पहचान हो जाने के बाद जब हम आत्मिक रूप से जागृत हो जाते हैं तो उसको कहा गया है कब्र से मुर्दे का उठना। जो सच में मरे हुए डेड बॉडीज हैं, जो शव है, लाश है, वो नहीं उठने वाले। उठेंगे कौन? जो जीवित है।
तो इस तरह से ये कयामत का एक और निशान हुआ। तो हमने कितने निशान सुने? असराफिल का, जब्राइल का आना, इशारू अल्लाह का आना, इमाम मेहदी का आना, दाबतुल और जानवर का प्रकट होना, इसी तरह से काना दज्जाल का आना, कब्र से मुर्दे का उठना, तो ये कुछ निशान हो गए। इसके अलावा भी कुछ ऐसी छोटी छोटी निशानियां हैं जिसके विषय में कहा गया है कि कयामत में ऐसी घटनाएं होंगी। जैसे कहा जाता है कि कयामत के समय में मिश्री की ईंटें वर्षा करेंगे। इसका तात्पर्य क्या है? मिश्री जैसे मधुर होता होती है, उसी तरह से परमात्मा की यह मधुर वाणी का अवतरण होना, जिसको कहा गया है मिश्री की ईंटें बरसना। तो ऐसी और भी कई दृष्टांत है। तो श्री जी ने क्या किया कि इस तरह की हकीकत, इस तरह की वास्तविकता लिखकर पांच नलवे पांच पत्र तैयार किए गए और कांजी भाई को पत्रवाहक के रूप में, आज के हिसाब से देखा जाए तो पोस्टमैन के रूप में, डाकिया के अथवा दूत के रूप में तैयार किया गया। और साथ में उनकी सुरक्षा का ध्यान रखने के लिए श्री जी ने कुछ और सुंदर साथ को भी दे दिया कि आप भी कांजी भाई के साथ रहिए। और उनमें से पहला जो नलवा था वह था शेख इस्लाम के लिए, और दूसरा था रिजवी खान जो एक मुख्य दरबारी था औरंगजेब बादशाह का। तीसरा शेख निजाम जो कि बादशाह औरंगजेब का धर्मगुरु था। चौथा आकिल खान को, जो कि वहाँ के दूसरे मुसलमानों को कुरान की तालीम दिया करता था। और पांचवा सिद्दीक पौलाद जो कि कोतवाल था, उस कोतवाल को। इन पांच लोगों को जो औरंगजेब के नज़दीकी थे, दरबारी थे, गुरु थे, उनके लिए पांच पत्र तैयार किए गए। सबसे पहले कांजी भाई गए काजी शेख इस्लाम के पास, और जब पत्र दिया तो उन्होंने कहा कि ये किसने भेजा है? कांजी भाई ने कहा कि एक फ़कीर हैं जो पास के पहाड़ी पर रहते, उन्होंने हमें भेजा है। काजी ने कहा कि बताओ वो कहाँ पर रहते और तुम कौन हो, अपने विषय में बताओ। तो कांजी भाई कहते हैं कि हम तो संदेशवाहक हैं, हम कासिद पेटार्थु करें खिजमत अपने अर्थ। हम तो संदेशवाहक हैं, अपना पेट पालने के लिए इधर का संदेश उधर पहुंचाते हैं, इसके बदले में जो रुपया मिलता है उससे हमारा गुजारा चलता है, इसलिए हम इसके लिए मेहनत करते हैं। हम मेहनत तिनकी करे, गांठ से छोड़ के देवे ग्रथ। यदि हमने ये काम कर दिया तो हमें इसका पारिश्रमिक या इसका वेतन दिया जाएगा, इसीलिए आप कृपया इनके इन प्रश्नों का उत्तर दे दीजिए। फिर काजी ने पूछा कि और भी कोई पत्र है या केवल मेरे लिए है? कांजी भाई जी ने कहा कि नहीं, आप जैसे और भी चार लोग हैं जिनके लिए ये पत्र लिखा गया है। कहते हैं कि मैं भी उनके उनके पास ही आगे जा रहा हूँ, उनको भी पत्र दूंगा और देखते हैं वो क्या जवाब देते हैं। काजी ने कहा कि ठीक है, तुम जाओ और जो लोग जैसा जैसा जवाब दें वो लाकर मुझे भी बताना ताकि मैं भी उस हिसाब से जवाब दे सकूं। अब कांजी भाई शेख इस्लाम के घर से चले और चल करके पहुंचे शेख निज़ाम के घर में। उन्होंने भी इसी तरह से पत्र लिया, सवाल पूछे कुछ। कांजी भाई ने यही जवाब दिया कि हमको एक फ़कीर ने, एक साधु ने भेजा है जो कि पास के पहाड़ी पर, कामा पहाड़ी पर रहते हैं। उस फ़कीर का नाम सैयद मोहम्मद इब्न इस्लाम है, जो कि पहाड़ में किसी कोने में एकांत स्थान पर रहते हैं। फिर काजी शेख निजाम ने पूछा कि ये मेरे अकेले के लिए है या फिर और भी किसी के लिए? तो कांजी भाई ने कहा कि नहीं, वैसे पांच पत्र हैं जिनमें से एक को मैं देते आ रहा हूँ, एक आप हैं और इसके अलावा भी बाकी तीन और लोग हैं। तो शेख निजाम ने कहा ठीक है, आप जाओ यहाँ से, उन तीनों को भी चिट्ठी दो और फिर मुझे आकर के बताओ कि वो लोग क्या जवाब देते हैं। फिर वहाँ से कानजी भाई अकील खान के घर गए। अब नाम अकील खान, नाम के अनुरूप वो स्वयं को अक्लमंद समझता था, क्योंकि दूसरों को कुरान की तालीम भी देता था। जब कांजी भाई ने उसे पत्र दिया, पत्र में नाम नहीं लिखा था कि किसको देना है, ये नाम नहीं लिखा था। ये तो कांजी भाई को मौखिक रूप से जबानी याद थी। अकील खान ने कहा इसमें तो मेरा नाम ही नहीं है, मेरा नाम हो तभी मैं ले लेता, मेरा नाम नहीं है तो मैं नहीं ले सकता। उसने अस्वीकार कर दिया। फिर वहां से गए रिजवी खान के पास। रिजवी खान ने भी पत्र ले लिया और पत्र लेकर के यही बात पूछा कि कितने लोगों के लिए लिखा है या फिर मेरे अकेले के लिए। कांजी भाई ने फिर जवाब दिया कि पांच लोगों के लिए, जिनमें से दो ने लिया, एक ने नहीं लिया, आप चौथे हो। फिर उसने भी यही यही कहा कि आप जाओ, आगे पहुंचाओ और फिर मुझे बताओ कि बाकी लोगों ने कैसा जवाब दिया है। तब जवाब इनने दिया, पहुंचाए के आओ तुम, हम भी जवाब देंगे जैसा होए हुक्म। बाकी सब लोग मिलकर के जैसा लिखेंगे, जैसा हुक्म होगा मैं भी वैसा ही उत्तर दे दूंगा। वहां से चल कर के कांजी भाई पहुंचे सिद्दीक फौलाद के घर पे।
सिद्दीक फौलाद जो कि कोतवाल था, उसने चिट्ठी ले ली दे करके और कहता है कि बाकी लोग जो जवाब देंगे वो जवाब आप मुझे बताना, मैं भी उसी हिसाब से लिखूंगा, क्योंकि मैं तो कोतवाल हूँ, मेरा काम तो कुरान की चर्चा करना नहीं है, कुरान के विषय में कुछ लिखना बोलना नहीं है, मेरा काम तो एक सैनिक का है, सिपाही का है, मैं वही काम कर सकता हूँ, ये सब काम तो काजियों का है। फिर भी मुझ तक तुमने पहुँचाया है तो तुम बाकी बताना कि लोग क्या जवाब देते हैं, उस हिसाब से मैं लिख के बताऊंगा। अब सब लोगों को चिट्ठी पहुंचा करके कांजी भाई भागे भागे श्री जी के पास गए और आज की जितनी घटना थी, सब लोगों की जो जो प्रक्रिया थी वो सारी बताई। श्री जी ने कहा कि अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, आप जाओ बार बार और जा कर के उनसे उत्तर निकलवाने की कोशिश करो। इस तरह से अब कांजी भाई उन चारों दरबारियों के यहाँ भटकते भटकते पंद्रह दिन हो गए, पर कोई जवाब ही नहीं देता है। अब कांजी भाई गए शेख निजाम के वहाँ और जाकर के बहुत विनम्रता से कहा कि शेख साहब, आप उन प्रश्नों का उत्तर क्यों नहीं दे देते? क्योंकि जब तक आप जवाब नहीं देंगे तब तक मुझे मेरी जो तनख्वाह है वो नहीं मिलेगी, मेरा पारिश्रमिक मुझे नहीं मिलेगा, तो आप कृपया जल्दी से जवाब दे दीजिए। तो शेख निजाम ने कहा कि देखो, ये काम जल्दीबाजी का नहीं है, तुमने कोई छोटी मोटी बात नहीं बताई है चिट्ठी में, इसमें तो कयामत की बात बताई गई है और कयामत की जो बात है उसका जवाब हर कोई नहीं दे सकता। ये तो इमाम मेहदी के प्रकट होने की बात है, इसका जवाब तो केवल बादशाह ही दे सकते हैं। बादशाह जैसा जवाब देंगे हमारा जवाब भी उसी से तय होगा। फिर वहाँ से कांजी भाई काजी के घर में गए, काजी शेख इस्लाम के घर पे, उनसे जवाब मांगी तो उन्होंने भी यही बात कही कि तुमने बहुत बड़ा मुकदमा हम तक पहुंचाया है कयामत का, मैं तो पढ़ पढ़ करके ये परेशान हो गया, इसलिए थक हार करके मैंने चिट्ठी एक तरफ रख दी है। हम सब लोग इकट्ठे होकर के जब समय मिलेगा आपस में विचार विमर्श करके फिर हम उसका उत्तर देंगे। उसके बाद सिद्दीक फौलाद के पास गए तो सिद्दीक फौलाद कहता है, सिद्दी ने जवाब दिया, एक काजी मुल्ला का काम, मैं क्या जानो कुरान की हकीकत दीन इस्लाम। ये तो धर्म के विषय में बात करना ये काजियों का, मुल्लाओं का, मौलवियों का काम है। मुझे इस्लाम की इतनी गहरी जानकारी नहीं है, इसलिए मैं इसका जवाब नहीं दे सकता। तो कांजी ने कहा ठीक है, तुम जवाब नहीं दे, दे सकते तो कोई बात नहीं, पर तुम बादशाह तक तो हमारी बात पहुंचा दो।
फिर देखो कि बादशाह क्या जवाब देंगे। कोतवाल कहता है कि नहीं, यदि मैंने तुम्हारी बात बादशाह तक पहुंचाई, कोई अता पता नहीं कि बादशाह इस बात को कैसे प्रतिक्रिया देगा। इस बात से यदि गुस्सा हो गया, वो नाराज हो गया, तो समझ लीजिए कि हमारी रक्षा करने वाला कोई नहीं होगा। इसलिए हमारी ये हिम्मत नहीं है कि हम उन्हें जा कर के बता सकें। उसके बाद कांजी भाई वहाँ से उठ करके गए रिजवी खान के पास। रिजवी खान के पास जा कर के कहते हैं कि दीवान साहब, मुझे इन प्रश्नों का जवाब दे दीजिए। मैंने तो तुम्हारे पास इतना शुभ समाचार पहुंचाया है। कहते हैं मैं तुम पर ले आइया शादी के वचन, शादी के वचन अर्थात तो खुशखबरी पहुंचाई है मैंने तुम पर, तुम्हें तो उस बात को सुन करके ही खुश होना चाहिए। तो रिजवी खान कहता है कि मैं कैसे खुशी मनाऊं, तुमने तो आज ही कयामत होगी ऐसा बताया है, कयामत आ चुकी है ऐसा बताया है, और अभी तो हमारे दिल में घर परिवार की इच्छा है, हमें गृहस्थी बसाने की इच्छा है, हमारी इच्छा है कि हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हों। कहते हैं अजू हमारे दिल में रहे दुनिया की उम्मीद, जोरू लड़के घर की छूट जात सब कैद। तुमने जो कयामत का संदेश दिया है उस हिसाब से माना जाए तब तो हमारी पत्नी, हमारे बच्चे, हमारा घर कुछ बचेगा ही नहीं, तो हम कैसे खुशी मना सकते हैं। अब यहाँ दो प्रमुख बातें हैं। पहला कि मुसलमान कयामत का तात्पर्य समझते हैं कि जब सब कुछ नष्ट हो जाएगा, जबकि इसका जो अर्थ है कयामत का, कयामत का अर्थ होता है कियाम से है। कियाम का तात्पर्य है अखंड होने से, कायम होने से अथवा ठहरने से। इसका सीधा तात्पर्य यह है कि कयामत का तात्पर्य है सबको अखंड मुक्ति की प्राप्ति। अब मुसलमान सोचते हैं कि कयामत का तात्पर्य सब नष्ट हो जाना है। हिंदू भी महाप्रलय को कुछ ऐसे ही लेते हैं, पर यहाँ नष्ट होना नहीं बल्कि अखंड होना है, ये पहली बात। दूसरी बात, रिजवी खान जो डर रहा है, क्यों डर रहा है? उसके मन में अभी संसारिक उम्मीद बची हुई है। उसके मन में इच्छा है कि नहीं अभी तो शादी करनी है, अभी तो बच्चे होने हैं, तो पत्नी की इच्छा है, बच्चों की इच्छा है। इसी तरह से लगभग इसी तरह की घटना हम में भी होती है। कैसे?
जब हम बात करते हैं चितवनी की, जब हम बात करते हैं सेवा के प्रति समर्पण की, तो हमारे मन में भी ऐसी भावना आती है कि देखिए चितवनी करेंगे तो दो बातें होंगी, या तो एक समाज में जो विकृति चल रही है कि चितवनी करने से शरीर छूट जाता है, एक तो ये, तब भी संसारिक उम्मीद बची हुई है। दूसरा, चितवनी करेंगे तो राज्य मिल जाएंगे, राज्य मिल जाएंगे तो संसार छूट जाएगा, फिर से दुनिया छूटने का डर है। तो किसी भी अवस्था में देखा जाए, हम में से जिसके अंदर भी दुनिया के छूटने का डर है यदि, और उसकी वजह से हम राज्य के रास्ते पर नहीं चल पा रहे हैं, आत्म जागृति के रास्ते पर नहीं चल रहे हैं, तो हम में और ये रिजवी खान में कोई फर्क नहीं है। फर्क तो इतना है कि उसको ज्ञान नहीं था, वाणी नहीं पहुंची थी, तब वो ऐसा मूर्खतापूर्ण काम कर रहा था, और हमारे पास ज्ञान होने के बावजूद भी मूर्खतापूर्ण काम कर रहे हैं। वाणी क्या कहती है कि दुष्ट थई अवगुण करे, दुष्ट थई अवगुण करे ते जमपुरी जईने रोए। क्या कहा है? जो दुष्ट होकर के बुराई करते हैं या अवग बुरा काम करते हैं, वे लोग नरक में जाते हैं और वहां दुख पाते हैं। पर पण साध थई अवगुण करे तेनो ठाम न दिसु कोई। लेकिन कोई व्यक्ति ज्ञानी होकर के, साधु होकर के भी अवगुण करता है, उसमें बुराई है, तो कहते हैं उसके लिए तो नरक में भी स्थान नहीं है। अब यहाँ हम सुंदर साथ को तो ये नहीं कह सकते कि नरक में भी स्थान नहीं मिलेगा, ये कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा। पर वास्तविकता ये है कि वाणी ने क्या कहा, महामती जी कहती हैं, बाहर दिखावे बंदगी माहे करे कुकर्म काम, महामती पूछे ब्रह्म सृष्टि को वैकुंठ जासी की धाम। ऐसे सुंदर साथ कहाँ जाएंगे? विष्णु भगवान के पास जाएंगे कि राज्य के पास परम धाम चले जाएंगे? तो ये रिजवी खान वाली प्रवृत्ति अभी भी हम सब सुंदर साथ में है। इससे कुछ समय पहले भी मैंने चर्चा में भी पूछा था कि यदि पूछा जाए कि परमधाम जाना कौन चाहता है, हाथ सभी खड़ा कर देंगे, लेकिन पूछा जाए कि अभी कौन जाना चाहता है, सब लोग वापस हाथ नीचे कर लेंगे। क्यों? क्योंकि रिजवी खान की तरह ही जोरू लड़के घर की छूट जात सबके, सबके मन में यही होगा कि हमारी पत्नी छूट जाएगी या फिर हमारे पति छूट जाएंगे, बच्चे छूट जाएंगे, घर छूट जाएंगे, समाज बिरादरी सब छूट जाएंगे। इस तरह से हमारे अंदर भी वह रिजवी खान की प्रवृत्ति है। अब कांजी भाई कहते हैं कि अच्छा ठीक है, यदि आपको नहीं लिखना है कोई बात नहीं, पर मैं तो इतना ही कह रहा हूँ कि भले ही दो बात लिख कर दे दीजिए, दो पंक्ति लिख करके दे दीजिए, हम उतना ले जा करके दिखा देंगे उस फकीर को और हम उनसे मेहनताना ले लेंगे, अपना जो पारिश्रमिक है जो मैंने चिट्ठी पहुंचाई है उसका पैसा ले लेंगे। कहते हैं एह बात पाँच पांचन की नहीं अकेले मेरा काम। रिजवी खान कहता है कि ये मेरा अकेले का काम नहीं है, ये तो पांचों लोग मिलकर के हम निर्णय लेंगे कि इसमें क्या करना है या क्या उत्तर देना है। ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है, ये बड़ा मुकदमा काम दीन इस्लाम, ये तो इस्लाम का दीन का धर्म का बहुत बड़ा कार्य है, इसलिए हम ऐसे ही कुछ भी नहीं लिख सकते। इस तरह इन भांत आजीज होए के आया पास श्रीराज। अब कांजी भाई दुखी होकर के श्री जी के पास आए और आके कहते हैं कि धामधनी, कोई भी किसी तरह का जवाब देने के लिए तैयार ही नहीं है। कई दिन हो गए, कोई दूसरे पर टालता है, दूसरा तीसरे पर टालता है, कोई चिट्ठी ही नहीं ले रहा है, कोई कह रहा है कि बादशाह मानेगा तो हम मानेंगे। इस तरह की परिस्थिति हो रही है। जवाब कोई न दे, वहीं बहुत फिरा इनका आज। कह रहे श्री जी साहब कोई जवाब ही नहीं दे रहा है, मैं इस कार्य के लिए बहुत घूमा, बहुत भाग दौड़ की, पर किसी ने जवाब नहीं दिया। श्री महामती जी कह रहे हैं कि सुंदर साथ जी, ये नलवे की बीतक थी, ये पत्र चिट्ठी की बीतक थी। अब आगे औरंगजेब को संदेश दिए जाने का प्रसंग है। अब कहो आगे परियान की, कहो सो हकीकत, उसकी वास्तविकता का वर्णन आगे करने जा रहे हैं। अब आगे किस तरह से सुंदर साथ आपस में विचार विमर्श करते हैं, मंत्रणा करते हैं, कैसे जामा मस्जिद के गुसल खाने, जिसको हम स्नान घर अथवा बाथरूम कहते हैं, गुसल खाने में किस तरह से चिट्ठी चिपकाई जाती है, उस चिट्ठी में क्या लिखा होता है, और किस तरह से बारह सुंदर साथ वेश बदल करके औरंगजेब के दरबार में प्रवेश करते हैं और अपनी बात को सख्ताई के साथ कहते हैं। ये सारी बीतक सुनेंगे हम कल। हम जानेंगे कि कैसे बारह सुंदर साथ ने समर्पण किया, कुर्बानी क्या होती है, इन सभी प्रसंगों को सुनेंगे कल की चर्चा में। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। श्री महामत कहे सुनो मोमिनो, ए नलवों की बीतक, अब कहूँ आगे परियान की, कहूँ सो हकीकत, कहूँ सो हकीकत। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।